हाय बच्चों, एज प्रॉमिस्ड आप लोगों के लिए जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को यहाँ पे मैं प्रोवाइड करवा रही होंगी। और अब मैं आई हूँ उन सभी बच्चों के लिए जिन भी बच्चों ने CUET का फॉर्म या तो फिल कर दिया है या फिर अभी फिल करने के स्टेज में है और वेट कर रहे हैं एक चीज का कि मैम करेक्शन विंडो का क्या स्टेटस है और अगर हम कोई गलती कर रहे हैं फॉर्म में तो उसमें हम क्या Changes कर सकते हैं। सो CUET 2024 का रजिस्ट्रेशन बच्चों अभी ओपन है। अगर किसी बच्चे ने रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं करा है प्लीज मेक श्योर करिए कि आप अभी या फिर कल तक मैक्सिमम इसको करके कंप्लीट कर दें, बिकॉज लास्ट मोमेंट पे सर्वर्स वैसे भी अभी डाउन चल रहे हैं और आगे और भी ट्रैफिक हो सकता है, तो आप लोग के फॉर्म फिलिंग में दिक्कतें आ सकती हैं। सो, कोशिश करिए जल्दी से जल्दी सही तरीके से फॉर्म को फिल करें, जिसके लिए काफी वीडियोस अवेलेबल हैं। सो, 24 मार्च जो है आप लोग के पास टाइम है, उसके अलावा 26 मार्च तक भी आपका फॉर्म आप सबमिट कर सकते हैं। लेकिन जो बच्चों का डाउट आ रहा है वो है CUET 2024 की करेक्शन विंडो को लेकर, कौन-कौन बच्चे उसमें करेक्शन कर सकते हैं, क्या-क्या कर सकते हैं और क्या करेक्शन विंडो आएगी और क्या मैम फॉर्म की डेट एक्सटेंड होगी आगे फिल करने की। तो पहली बात तो अभी ऐसा कुछ मान के मत चलो फॉर्म की डेट आगे एक्सटेंड होगी, जो भी गिवन डेट है उसमें आप लोग फॉर्म फिल कर दीजिए और कोशिश करिए गलतियां ना करें। एक बार मैं बता देती हूँ कौन सी गलती एकदम ब्लंडर है, क्योंकि उसमें आप Changes नहीं कर सकते हैं। सो, बच्चों जो CUET की ऑफिशियल अपडेट है मेरे पास फिलहाल के हिसाब से, उसके अकॉर्डिंग आपकी 14.9 लाख पिछले साल बच्चे थे। करेक्शन विंडो इस बार की मैं अगर बात करूं तो मार्च 28 से मार्च 29 यानी कि दो दिन के लिए करेक्शन विंडो ओपन करा जाएगा, कंफर्म है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। लेकिन बच्चों को दिक्कत ये भी है कि मैम हम क्या-क्या चीज को करेक्ट कर सकते हैं। पहली बात, सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन प्लीज सही से डालिएगा, उसके लिए मैं वीडियो ला चुकी हूँ। मैक्सिमम कोर्सेज सिलेक्ट कर लीजिए, उसके लिए भी मैं वीडियो लेकर आ चुकी हूँ। उसके अलावा जो आपकी पर्सनल डिटेल्स हैं उसमें गलतियां मत करिएगा, क्योंकि मैं आपको लोगों को बता देती हूँ एक बार कि यार पिछले साल के हिसाब से या अभी तक जो CUET का पैटर्न रहा है उसमें आप क्या-क्या चीजों को एडिट कर कर चुके हैं और क्या कर सकते हैं। CUET का इस बार का पेपर जो है हाइब्रिड मोड में होने वाला है। आई थिंक आप सभी लोगों को पता है। जो अपडेट्स है यहाँ पे मेरे पास, पहली बात करेक्शन विंडो आएगी 28 से 29 के बीच में, दो दिन का टाइम होगा। उसके अलावा अभी डेट कोई एक्सटेंड नहीं हो रही है आपके रजिस्ट्रेशन की, पेपर हाइब्रिड मोड में ही होगा। 30 अप्रैल के बाद जो है आप लोगों को पता चलेगा कि आपका जो एग्जामिनेशन है वो कहाँ पे पड़ रहा है, क्या सेंटर है और क्या डेट है, क्योंकि हो सकता है अगर पेपर हाइब्रिड मोड में होगा तो एक ही दिन सारा पेपर आपका बच्चों कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो हाइब्रिड मोड में होगा पेपर, ये तो कंफर्म है, लेकिन किस सब्जेक्ट का होगा इसके ऊपर अभी क्लैरिटी नहीं है। जब आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा उसके बाद डेटा के हिसाब से इस चीज पे डिसीजन लिया जाएगा। अच्छा, मैं एक बार यहाँ पे बताना चाहूंगी कि भाई आप लोगों को करेक्शन में क्या-क्या ऑप्शंस अलाउड होंगे और कैसे आपको करेक्शन करना है। पहली बात, पिछली बार के हिसाब से जो आपको Changes करने का ऑप्शन दिया गया था बेटा, वो आपके जो आपके सब्जेक्ट्स हैं आप उसमें Changes कर सकते थे। टेस्ट पेपर्स जो छह हैं, अगर किसी ने छह से कम लिया है या छह लिया है लेकिन उसको चेंज करना चाहता है तो आप सब्जेक्ट्स को चेंज कर पा रहे होगे, आप कोर्सेज को ऐड या रिमूव कर पा रहे होगे, आप यूनिवर्सिटी को ऐड या रिमूव कर पा रहे होगे, मोस्ट प्रोबेबली आप अपनी जो स्पेलिंग मिस्टेक्स है उनको भी सही कर पा रहे होगे। लेकिन आपको अगर एक्स्ट्रा कोई पेपर डालना है तो उसका एक्स्ट्रा फीस आप लोग को देना पड़ेगा। और एक और चीज, ये जो फीस थी रिफंडेबल नहीं थी, तो प्लीज बहुत ही ध्यान से अपने पेपर्स को सिलेक्ट करें क्योंकि फीस रिफंड होने में दिक्कतें हो जाती हैं, बट येस एक्स्ट्रा फीस लगेगी अगर आप एडिशनल पेपर को सिलेक्ट करेंगे। अगर आपको एप्लीकेशन फॉर्म में करेक्शंस करनी थी तो उसके लिए आपको आपका CUET ug का एप्लीकेशन नंबर जो पासवर्ड क्रिएट करा है वो आपने वो आपके पास होना चाहिए। पोर्टल पे जाएंगे तो वहां पे Changes का ऑप्शन आएगा, Changes को सेव करना है, अगर सेव नहीं करा तो वो Changes सेव नहीं होंगे। उसके अलावा आपको जो फीस एक्स्ट्रा है वो पे करनी पड़ेगी और उसके बाद जो कंफर्म्ड एडिटेड एप्लीकेशन है उसका आप लोगों को क्या लेना पड़ेगा, स्क्रीनशॉट या फिर उसका पीडीएफ आप लोग डाउनलोड करके रख लें ताकि लास्ट मोमेंट पे कोई भी चीजें आप लोग को दिक्कतें ना दे, ठीक है। तो फिलहाल के हिसाब से बच्चों अपडेट यही है कि पहली बात आप फॉर्म अपना सबमिट कर दें, उसमें कोई दिक्कत ना करें। अगर गलतियां हो रही है तो अभी अभी केयरफुल हो जाइए, बहुत वीडियोस उसके ऊपर है, कोई डाउट है तो कमेंट कर दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगी कि फॉर्म फिलिंग की डेट से पहले वो डाउट्स पे सारी वीडियोस आप लोग को मिल जाए एंड उसमें कोई गलती ना हो। अगर गलती हो गई है तो करेक्शन विंडो का वेट करेंगे, पैनिक नहीं करेंगे, मोस्टली चीजें सही हो पाएंगी। फोन नंबर और ईमेल प्लीज ध्यान से भरना क्योंकि उसमें Changes तो बिल्कुल नहीं हो पा रहे होंगे, ठीक है। उसके अलावा बाकी सब में Changes आपके हो जाएंगे। अगर आपको और कोई भी डाउट है करेक्शन विंडो को लेकर तो कमेंट में कर दीजिएगा कमेंट, एंड वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ डेफिनेटली करना है यार, क्योंकि ये अवेयरनेस होना बहुत जरूरी है ताकि ये फॉर्म किसी का मिस ना हो और अगर किसी ने गलती करी है तो उसको सही कर सके। दूसरी बात, I think you people know प्रतिज्ञा शुरू होने वाला है। वैसे मुझे लगता है मैक्सिमम बच्चे हमारे जुड़ चुके हैं, लेकिन अगर कोई नया बच्चा है कोशिश करिए आप लोग टाइम से इनरोल कर लें, क्योंकि अभी टाइम है बैच शुरू होने में, 25 से बैच शुरू हो रहा है, लेकिन जितना डिले करेंगे उतनी क्लासेस छूट सकती हैं आपके, एंड I don't want कि अभी टाइम ऐसा है कि आप क्लासेस को मिस आउट करें। अपार्ट फ्रॉम इट यूट्यूब पे मेरा वन शॉट आ चुका है, आई थिंक आप सभी लोगों ने देख लिया होगा, और दूसरे चैप्टर के वन शॉट का आप लोग वेट कर रहे हैं या नहीं ये भी कमेंट में बता दीजिएगा। क्या और चाहते हैं, पीवाईक्यूज के ऊपर बच्चे पूछ रहे हैं तो उसके ऊपर भी सरप्राइज आने वाला है। प्रतिज्ञा का मैं एक बार बता देती हूँ आपको, वेबसाइट पे जाके ऑल कोर्सेज में बच्चों, ऑल कोर्सेज सेक्शन में आपको यूजी पीजी के CUET ug में साइंस आर्ट्स कॉमर्स जो भी स्ट्रीम है उसको सिलेक्ट कर लेना है। और प्रतिज्ञा प्लस में आपकी पीवाईपी किट है, प्रतिज्ञा में पीवाईपी किट नहीं है, ज्यादा डिफरेंस नहीं है, तो सजेस्टेबल है बच्चों प्रतिज्ञा प्लस ले लेना, क्योंकि इसमें लाइव क्लासेस भी है, आपकी रिकॉर्डेड क्लासेस भी है, आपका टेस्ट सीरीज ऑनलाइन भी है, पीवाईपी का तीन हार्ड कॉपी बुक्स भी है आपकी, जिसमें ओएमआर शीट भी आएगी और मेंटरशिप प्रोग्राम भी है, तो सब कुछ कवर्ड है। आ, जो कोड बच्चों आपको यूज करना है वो आप यूज कर सकते हैं, this is my code Y five one three, इसको आप अप्लाई कर दीजिएगा और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। So this is the batch price. I would say कि आप टाइम से एनरोल कर लें, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन अगर स्टिल किसी को डाउट है तो प्लीज बैच शुरू होने से पहले मेल करके इसको क्लियर कर दीजिए। This is my email ID, that is ayushi dot sharma at the rate adda247 dot com. So I hope everything is clear. Any doubt, do comment, and any serious in, uh, con, uh, concern, so you can mail me, right? So शुरू करते हैं तैयारी को, और इस बार CUET भी हम लोग भयंकर तरीके से क्रैक करने वाले हैं जैसे हमने बोर्ड्स को क्रैक किया। Good luck, let's meet in Pratigya and next video on YouTube.